ये वीडियो में हम लोग Azure DevOps को डिटेल में डिस्कस करेंगे। तो Azure DevOps जो है वो एक डेवलपमेंट ऑपरेशन कंबाइंड का प्लेटफॉर्म है जो azure प्रोवाइड करता है, जहाँ पे हम लोगों को ऑर्गेनाइजेशन के अंदर प्रोजेक्ट्स बनाने पड़ते हैं। तो मैंने एक प्रोजेक्ट बनाया है जिसका नाम है डेमो प्रोजेक्ट। तो आप जैसे ये खोलोगे तो आपको अबाउट दिस प्रोजेक्ट पता चलेगा, जहाँ पे आप प्रोजेक्ट का डिस्क्रिप्शन ऐड कर सकते हो। और आप चाहिए तो रिपोजिटरी में से भी डेमो प्रोजेक्ट की फेच कर सकते हो। ये गिटहब की रिपोजिटरी है। और आप देख सकते हो कि आपके टीम में कितने मेंबर्स हैं। अगर आपकी टीम के सारे डेवलपर्स और ऑपरेशन को आप यहाँ पे रख सकते हो। और उसके बाद आप पूरे स्टैटिस्टिक देख सकते हो कि लास्ट थर्टी डेज़ में मेरी टीम ने कितने टास्क किए हैं, लास्ट सेवन डेज़ में कितने किए हैं, कितने वर्क आइटम्स क्रिएटे हैं, कितने कंप्लीट हुए हैं। तो ये पूरा एक प्रोजेक्ट मैनेजमेंट प्लेटफॉर्म होता है। उसके बाद होता है Azure boards. Azure boards में आप टास्क बना सकते हो और वो टास्क आप किसी टीम मेंबर को असाइन कर सकते हो और आप उसको ईमेल कर सकते हो, डिलीट कर सकते हो, आप मल्टीपल चीज़ें वो कर सकते हो और आप उसका स्टेट देख सकते हो कि वो टास्क टू डू है या क्या है और एरिया पाथ में वो कौन से प्रोजेक्ट के साथ कनेक्टेड है। अगर आपको न्यू वर्क आइटम बनाना है तो आप एक एपिक, एक इशू और एक टास्क के बीच में डिफ्रेंशिएट कर सकते हो। इशू मोस्टली अगर कोई और टीम को हमारी टीम में से कोई काम होता है तो वो हमारे बोर्ड पे आके अपना काम दे के जाती है। अगर आपकी डेटाबेस की टीम है और कोई और एप्लीकेशन को डेटाबेस में चेंजेस करना है तो वो आपके बोर्ड में आके एक वर्क आइटम बना के जा सकती है जो आपकी प्रोजेक्ट ओनर आप में से किसी को असाइन करेगी। तो ये ये पूरा azure का बोर्ड है जो हमने डिस्कस किया था। इसमें तीन सेक्शन होते हैं, एक टू डू लिस्ट, एक डूइंग, एक डन। तो बैकलॉग में से नॉर्मली टीम मेंबर्स को असाइन होते हैं और और टीम से एक्सपेक्ट किया जाता है कि एक स्प्रिंट में, मतलब वन वीक या टू वीक में जो टीम है वो अपने सारे जो आइटम्स है जो टू डू लिस्ट में वो डन में कर देगी।
उसके बाद बैकलॉग होता है। बैकलॉग एक ऐसा सेक्शन होता है जहाँ पे हम सारी स्प्रिंट देख सकते हैं। जैसे मैं न्यू स्प्रिंट बना सकती हूँ एक स्प्रिंट टू, और मेरे को उसकी स्टार्ट डेट और एंड डेट डालनी होगी। तो अगर मैं स्टार्ट डेट आज की डालती हूँ तो मैं एंड डेट वन वीक बाद की डालती हूँ कि मेरी स्प्रिंट वन वीक की है, और मैं क्रिएट करती हूँ। तो मैं जब स्प्रिंट टू क्रिएट करूँगी तो उसमें मैं वर्क आइटम्स ऐड कर सकती हूँ और हम एनालिसिस देख सकते हैं कि हमारे स्प्रिंट में कितना काम हुआ है, कौन कितना काम करता है, ये सब। अगर आपने devops के कोई भी चीज़ पढ़ी होगी या agile way of working read किया होगा या normal software development life cycle कभी रीड किया होगा तो आप ये सब चीज़ें ज़्यादा फेमिलियर होंगे। क्वेरीज हो सकती है, डिलीवरी प्लान हो सकते हैं। उसके बाद आती है रिपोजिटरी। रिपोजिटरी मोस्टली गिटहब के साथ कनेक्टेड होती है, जहाँ पे हम गिटहब से पूरा का पूरा कोड फेच कर सकते हैं और उसको विजुअल स्टूडियो में भी खोल सकते हैं। उसके बाद हम यहाँ पे कमिट्स देख सकते हैं कि कितने डेवलपर्स ने क्या-क्या कमिट्स किए हैं। उसके बाद हम पुश देख सकते हैं कि कित कौन से डेवलपर ने कौन सा कोड कौन से टाइम पे पुश किया था। हम ब्रांचेस चेक कर सकते हैं और हम टैग्स देख सकते हैं, हम पुल रिक्वेस्ट देख सकते हैं। अभी करंटली कोई भी कोड प्रेजेंट नहीं है प्रोजेक्ट में, इसलिए नहीं दिखाई दे रहा है। उसके बाद सिमिलरली Azure pipelines होता है, जहाँ पे हम लोग environment, releases, library, task group ये सब चेक कर सकते हैं। उसके बाद डेव टेस्ट प्लान हमने रीड किया था। ये जो चीज़ होती है इसमें बेसिकली टेस्टर्स आके काम करते हैं और वो अपनी टेस्टिंग रन करते हैं और उनको अपने टेस्टिंग का पूरा आउटपुट यहाँ पे दिखाई देता है। उसके बाद आर्टिफैक्ट्स होते हैं। आर्टिफैक्ट्स प्रोजेक्ट के ऊपर डिपेंड करते हैं। अगर आपका project A S P dot net use कर रहा है तो डॉट नेट के आर्टिफैक्ट्स प्रेजेंट होंगे, जावा यूज़ कर रहा है तो जावा के जार्स प्रेजेंट होंगे। तो ये सब आर्टिफैक्ट्स हम लोग यहाँ पे स्टोर कर सकते हैं, जिनको हम फर्दर अपने कोड में यूज़ कर सकते हैं। तो ये था small overview Azure DevOps के ऊपर।